हाय, मैं हूँ सामिया खान। Welcome to Khana Khazana channel. आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि मटर पुलाव कैसे बनाएँ। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। चलिए हम कुछ सामान लिया है, बताते हैं उसके बारे में। जैसे मैंने ये डेढ़ ग्लास चावल ले लिए हैं, ये वाला गिलास भर के है डेढ़ ग्लास चावल, ये कच्चे चावल हैं और मैंने डेढ़ गिलास यही वाला गिलास भर के मटर ले लिए हैं और two medium size tomato cut कर लिए हैं और छः से सात हरी मिर्चें बीच में से काट लिए हैं और one full size onion cut कर लिए हमने। वन टेबल स्पून मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। वन टीस्पून मैंने सॉल्ट ले लिया है। ये कुछ गरम, कुछ मसाले हैं, साबुत गरम मसाले। पाँच से छः मैंने इला, क्या, पाँच से छः लौंग ले लिए हैं और पाँच से छः काली मिर्च ले लिए हैं और दो ये हरी इलायची ले ली है मैंने। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। चलिए अब आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने भगोना ले लिया है, मैंने गैस जला दी है, फ्लेम मैंने हाई रखा है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अभी हमारा ऑयल गर्म हो जाए, फिर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। अभी साबुत गरम मसाला ऐड कर देंगे हम इसमें। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे अच्छी तरीके से चलाएँगे। याद रखना, फ्लेम हाई रखना है ताकि जल्दी से बन जाए। देखिए, हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। ये हरी मिर्च ऐड कर देंगे हम इसमें और अच्छे तरीके से इसमें चलाएँगे ताकि हरी मिर्च का टेस्ट इसमें अच्छे तरीके से आ जाए। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे और हम इसका बिल्कुल अब पानी सुखा लेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट का। अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से चलाना है हमें इसे ताकि सारा पानी इसका सूख जाए। देखिए, हमारा जिंजर गार्लिक पेस्ट अच्छे तरीके से भुन चुका है और इसमें से ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें टमाटो ऐड करेंगे। टमाटो को ज़्यादा गलाना नहीं है, बस चलाना है अच्छे तरीके से थोड़ी देर तक। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। अब पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से इसे भुनने देंगे मटर को ताकि गल जाए। देखिए, हमारी मटर पाँच मिनट तक अच्छे तरीके से भुन चुकी है मसाले के साथ। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। चावल ऐड कर देंगे इसमें हम। अब हम मसाले में चावलों को अच्छे तरीके से ऐड कर देंगे और इसमें पानी डालेंगे हम। जितने चावल लिए तो उससे दोगुना पानी डालना है। मैंने डेढ़ गिलास चावल लिए हैं, मैं तीन गिलास पानी डालूँगी।
अब हम इसे अच्छे तरीके से चला देंगे। मैंने पानी ऐड कर दिया है इसमें। और 10 मिनट तक के लिए इसे ढक के रख देंगे। अब मैंने 10 मिनट तक के लिए रख दिया है ढक के हाई फ्लेम पे, ताकि जल्दी बन जाए चावल हमारे। मैंने नमक ऐड कर दिया है इसमें, जो मैंने नमक लिया था वन टीस्पून, आप भी डाल दें। देखिए 10 मिनट पूरे हो चुके हैं, आप अपने देखेंगे हमारा पुलाव कैसे बना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छा बनाया पुलाव, 10 मिनट में बिल्कुल तैयार हो गया ये। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। देखिए हमारा मटर पुलाव बिल्कुल रेडी है, ये बहुत ही टेस्टी बना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप घर पे ज़रूर ट्राई करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें and thank you so much.